Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि हमारे पास जो अलग-अलग हमारे फेसबुक मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं ना, उनका क्या मतलब है। तो गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं केवल दो मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स के बारे में डिस्कस करूंगा कि आखिर ये Brand Awareness का जो मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, कैंपेन ऑब्जेक्टिव देखने को मिलता है, उसका क्या मतलब है, और ये जो Reach वाला हमें कैंपेन ऑब्जेक्टिव यहां पर देखने को मिलता है, इसका क्या मतलब है। गाइस, पिछले वीडियो में हम लोगों ने ये डिस्कस करने की कोशिश की थी कि ये जो हमें अलग-अलग मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स दिए हुए हैं, ये क्यों दिए हुए हैं, इनका पर्पस क्या है, आखिर क्यों दो तीन मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव से ही क्यों नहीं फेसबुक ने काम चला दिया। तो अगर वो चीज आपको समझनी है तो इससे पिछले वाला वीडियो आप जरूर देखिएगा। गाइस, इस पर्टिकुलर वीडियो से आपके दो आउटकम्स निकल कर आएंगे, इस चीज को बहुत ध्यान से समझिए। दो आउटकम्स का मतलब कि जो एजेंडा इस वीडियो का, कि आप क्या सीख के जाओगे इस वीडियो से, वो ये है गाइस कि जब कभी भी हम लोग किसी कैंपेन ऑब्जेक्टिव को पिक करते हैं ना, तो उस कैंपेन ऑब्जेक्टिव के अराउंड जो एल्गोरिदम है वो किस तरीके से परफॉर्म करता है। कहने का मतलब कि अगर हमने Brand Awareness पिक कर लिया तो फेसबुक का जो एल्गोरिदम है वो किस तरीके से बिहेव करेगा और हमारा ऐड जो है वो किस तरीके से दिखाएगा। This is one thing, ये एक आउटकम है जो आपका इस वीडियो से निकलने वाला है। सेकंड जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर हम Brand Awareness जो है उसको सेलेक्ट करते हैं तो हमें किन मैट्रिक पर फोकस करना चाहिए, मतलब कौन सी हमें डेटा देखनी चाहिए। अगर हम जा रहे हैं कि हमें Brand Awareness करवानी है, ठीक है, अपने ब्रांड की हमें Brand Awareness करवानी है, वो कैंपेन अगर हम रन कर रहे हैं तो क्या हमें कन्वर्जेंस के ऊपर फोकस करना चाहिए, ये क्वेश्चन आता है, है ना। तो हमें कन्वर्जन के ऊपर तो फोकस करना नहीं, क्योंकि Brand Awareness तो किसी दूसरे पर्पस के लिए है। तो गाइस, जब कभी हम लोग कोई कैंपेन ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट करते हैं तो उससे अलाइन होती हुई मैट्रिक कौन सी है, ये दो चीजें हमें ठीक तरीके से समझ में आनी चाहिए। इसीलिए मैं एक ही वीडियो में सारे कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स को नहीं कवर कर रहा हूं, क्योंकि फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग केवल इन दो कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स को लेकर चल रहे हैं, एक तो Brand Awareness और एक Reach। गाइस, ये अपने आप में ही बहुत ही इंपॉर्टेंट कैंपेन ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्योंकि थोड़े से कंफ्यूजिंग है। अगर नाम से आप समझने की कोशिश करो ना तो दोनों एक ही जैसे लगते हैं। Brand Awareness का भी मतलब यही है कि ज़्यादा ज़्यादा लोगों को जो है मेरी कंपनी के बारे में, मेरे प्रोजेक्ट के बारे में, मेरे प्रोडक्ट के बारे में, मेरी सर्विस के बारे में पता चले। Reach का भी वही मतलब है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएं। बट बहुत ही छोटा सा माइन्यूट सा डिफरेंस है दोनों ही चीज़ों के बीच में, इसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो गाइज, अगर आप Facebook Ads के ऊपर जाएंगे और आप सेलेक्ट कर लेंगे कि मेरे को क्या करना है, मेरे को Brand Awareness करनी है, तो सबसे पहले मतलब समझते हैं बिल्कुल आसान भाषा में कि Brand Awareness का मतलब क्या होता है। गाइज, कब हम मानेंगे कि एक ब्रांड की अवेयरनेस हो रही है? जैसे आप मेरे पास आते हो, मैं आपको एक ब्रांड के बारे में बताता हूं, ठीक है, उसके बाद आप किसी दूसरे बंदे के पास जाते हो, वो भी आपको ब्रांड के बारे में बताता है। उसके बाद आप किसी तीसरे बंदे के पास जाते हो, वो भी आपको उसी ब्रांड के बारे में बताता है। आप कहोगे अरे मैं सुबह से तीन लोगों से मिल चुका हूं और तीनों लोग ना मेरे को एक ही ब्रांड के बारे में बता रहे हैं। This is actually Brand Awareness. ये क्या हो रही है, उस ब्रांड की अवेयरनेस हो रही है। तो सेम कॉन्सेप्ट यहां पर भी है, समझने की कोशिश करो कि एक ही बंदे को ठीक है, एक ही बंदे को अगर कोई ऐड बार बार दिखता है, बार बार दिखता है, ठीक है, तो क्या होगा कि उसके एक माइंड में ना, उसके एक दिमाग में ना एक, एक इमेज बन जाएगी उस ब्रांड की। So this is actually called as brand awareness. तो इसको हम लोग बोलते हैं कि ये Brand Awareness हो रही है। वो, वो बार बार देखेगा ना, जब भी वो फेसबुक के ऊपर जा रहा है वो देख रहा है अच्छा मुझे फिर से वही ऐड दिख रहा है, फिर वो थोड़े टाइम के बाद फेसबुक पे जाता है, फिर से देखता है वही ऐड दिख रहा है। This is actually the purpose of brand awareness campaign. कहने का मतलब कि बार बार ऐड दिखेगा। जब हम बात करते हैं बार बार ऐड दिखने की, तो यहां पर एक और टर्म जो है वो गेम में आ जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। गाइस फ्रीक्वेंसी का मतलब ये होता है कि ऑन एन एवरेज एक बंदे को हमारा ऐड कितनी बार दिखा। मान के चलते हैं कि हमारा ऐड तीन लोगों को दिखा, ठीक है, इसको दिखता है हमारा ऐड पांच बार, इसको दिखता है हमारा ऐड दस बार और इसको दिखता है हमारा ऐड पांच बार। तो टोटल कितनी बार दिखा हमारा, बीस बार ऐड दिखा। कितने लोगों को दिखा, तीन लोगों को दिखा। थोड़ी सी मैथमेटिक्स लगा लेंगे तो सिक्स पॉइंट सिक्स आ गया यहां पर, ठीक है। मतलब ये जो हमारी फ्रीक्वेंसी है वो सिक्स पॉइंट सिक्स है, मतलब ऑन एन एवरेज एक बंदे को ना छह बार हमारा ऐड दिखता है on an average. This is actually frequency. तो कहने का मतलब ये है कि अगर आपने अपने कैंपेन का ऑब्जेक्टिव Brand Awareness सेलेक्ट कर लिया, इसका मतलब यह है कि फेसबुक का एल्गोरिदम जो मैं यहां पर आपको बता रहा था, फेसबुक का एल्गोरिदम किस तरीके से काम करेगा, फेसबुक का एल्गोरिदम आपका जो ऐड है ना वो सेम पर पर्सन को बार बार ना दिखाने की कोशिश करेगा, सेम ही पर्सन को बार बार दिखाने की कोशिश करेगा। जब बार बार सेम पर्सन को दिखाएगा तो जो मैट्रिक हिट होगी या जिस मैट्रिक को आप फॉलो करोगे वो होगी हमारी फ्रीक्वेंसी। आप जाओगे फ्रीक्वेंसी देखोगे कि अच्छा मेरा जो कैंपेन चल रहा है ना इसकी फ्रीक्वेंसी क्या चेक करते हैं। अगर आपने Brand Awareness जो है अपने कैंपेन का ऑब्जेक्टिव सेलेक्ट कर रखा है तो अगर आप देखोगे फ्रीक्वेंसी अच्छी है, थ्री फ्रीक्वेंसी है, फोर फ्रीक्वेंसी है, तो आप समझ जाओगे कि ये जो कैंपेन है ठीक तरीके से चल रहा है, क्योंकि हमारा पर्पज ही है Brand Awareness, मतलब बार बार ना एक बंदे को हम ब्रांड के बारे में बताएं, that is actually brand awareness. तो थोड़ा सा और मैट्रिक है इसी से रिलेटेड, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। गाइज Brand Awareness की सक्सेस को मेजर करने के लिए फेसबुक ने कहा एक तो फ्रीक्वेंसी, मतलब यहां पर जो फ्रीक्वेंसी होगी वो हमेशा आपको थोड़ी सी हायर दिखेगी, और दूसरी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैट्रिक है जिसको बहुत ही कम लोग जानते हैं, which is ad recall lift metric people. Guys अगर आप कॉलम्स में जाएंगे और देखेंगे तो आपको ये मैट्रिक दिखेगी which is ad recall lift metric. अब इसका मतलब क्या है, आसान भाषा में पहले ये समझते हैं। गाइस फेसबुक कहता है कि हमने एक मैट्रिक बना रखी है एड रिकॉल लिफ्ट मैट्रिक। तो जब कभी भी आप अपनी रिपोर्टिंग देख रहे होंगे, ठीक है, और अगर आपको ये estimated ad recall lift metric नहीं दिख रही है तो कॉलम्स में आप जाइएगा और कॉलम्स में जाने के बाद आप इस मैट्रिक को एक्टिवेट कर दीजिएगा। इस मैट्रिक के नीचे आपको कुछ नंबर दिखेंगे, जैसे आप यहां पर देख रहे हो इस कैंपेन के लिए जो भी ये कैंपेन चल रहा था, इस कैंपेन के लिए रीच लगभग आठ हज़ार सात सौ हुई थी, इंप्रेशन बारह हज़ार चार सौ हुए थे और इसकी जो एस्टिमेटेड एड रिकॉल लिफ्ट है वो आई 870। अब 870 जो एस्टिमेटेड यहां पर एड रिकॉल लिफ्ट आई, इसका मतलब क्या है, इसको फेसबुक किस तरीके से समझता है। फेसबुक कहता है कि ये 870 वो लोग हैं, ठीक है, ये वो लोग हैं, पीपल है ना यहां पर, ये वो लोग हैं जिनसे अगर तुम इस ब्रांड के बारे में ना दो दिन के बाद पूछोगे ना तो ये बता देंगे हाँ मैंने ब्रांड के बारे में सुना है। तो एड रिकॉल लिफ्ट एक मैट्रिक ना फेसबुक ने इंटरनली बना रखी है और वो मैट्रिक हमें ये बताती है कि जो 870 लोग यहां पर हैं, अगर आप इनसे विद इन टू डेज फिर से पूछोगे कि भाई आप इस ब्रांड को पहचानते हो ना, तो ये बोल देंगे कि हाँ हम इस ब्रांड को पहचानते हैं। तो इस तरीके से फेसबुक ने एक और मैट्रिक बनाई which is estimated ad recall lift people metric, जो ये बताती है कितने लोग ना एक्चुअली आपके ब्रांड के एड को देखने के बाद दो दिन तक उसको याद रख सकते हैं, दो दिन बाद उनसे अगर पूछा जाए तो वो उसको याद रख सकते हैं। फाइन, तो यहां पर आप देखो it depends on the ad recall lift metric will show how many people we estimate, we मतलब यहां पर फेसबुक बोल रहा है कि how many people we estimate would remember your ad if we ask them within two days. ठीक है, तो कितने लोगों को ऐड दिखा उनमें से कितने लोग जो है ना याद रखेंगे। तो अगर ये नंबर हमारा बढ़ता जा रहा है तो हम बोलेंगे कि यहां पर हमारी जो Brand Awareness है वो हो रही है। ठीक है, हमारी जो Brand Awareness है वो हो रही है। तो गाइज I believe अभी आपको समझ में आया होगा कि Brand Awareness किस तरीके से काम करती है, और जब कभी भी आप brand awareness campaign objective select करेंगे तो जो फेसबुक का सिस्टम है वो किस तरीके से इसको लेगा और आपका ऐड किस तरीके से दिखाएगा और आपको फॉलो करने के लिए, इसको समझने के लिए आपको कौन सी मैट्रिक जो है ना उनको फॉलो करना है। अब Brand Awareness से ही बिल्कुल अपोजिट है रीच। गाइस Brand Awareness में किस चीज के ऊपर फोकस होता है कि हमारा ऐड ना ए, एक बंदे को एक से ज्यादा बार दिखे तभी हम मानेंगे कि उस, उस केस में वहां पर Brand Awareness हो रही है। बट रीच में क्या होता है, रीच में हम बोलते हैं कि हमारा ऐड ना मैक्सिमम लोगों को दिखना चाहिए। रीच मतलब हमारा ऐड जो है वो मैक्सिमम लोगों को दिखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हमारा ऐड एक ही बंदे को बार-बार दिख रहा है, हम ये चाहते हैं कि हमारा ऐड जो है वो मैक्सिमम लोगों को दिखे, विच इज एक्चुअली कि हम रीच करना चाहते हैं। ठीक है, तो रीच वाले केस में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग फ्रीक्वेंसी के ऊपर फोकस करेंगे और देखेंगे कि जो हमारी फ्रीक्वेंसी है ना वो वन या वन से थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए। अब ऐसा नहीं कि हमारी फ्रीक्वेंसी फोर होगी, तो अगर आपकी फ्रीक्वेंसी ना फोर हो गई तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा, अगर आपने देखा कि आपकी फ्रीक्वेंसी है जो वो फोर हो गई है तो इसका मतलब ये हुआ कि ऑन एन एवरेज एक बंदे को ना, एक यूजर को आपका ऐड ना ऑन एन एवरेज चार बार दिख रहा है, जो कि आप नहीं चाहते हो। क्यों? क्योंकि अगर आपके ऐड के इंप्रेशन एक ही बंदे को चार बार होंगे तो ये तो Brand Awareness हो गई, ये तो रीच नहीं हुई। अगर आपका पर्पस है रीच कि भाई मेरे को Brand Awareness से नहीं मतलब है, मेरा ऐड ना ज्यादा ज्यादा लोग देख लें, ठीक है, तो उस पर्टिकुलर केस में हम ये मेक श्योर करेंगे कि हमारी जो फ्रीक्वेंसी है वो कम होनी चाहिए, समवेयर अराउंड 1 होनी चाहिए या 1.2 या, या 1.5 तक है तो हम लोग बोलेंगे कि हमारा जो कैंपेन है वो रीच के बेसिस पे परफॉर्म कर रहा है, ज़्यादा लोगों को हमारा ऐड दिख रहा है ना। तो फ्रीक्वेंसी का अगर हम लोग फॉर्मूला भी निकालना चाहें, अगर बेसिक सी मैथमेटिक्स से फ्रीक्वेंसी का हम लोग फॉर्मूला निकालना चाहें तो बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है कि हमारे ऐड के कितने इंप्रेशंस हुए और वो इंप्रेशन कितने लोगों को है। अगर मैथमेटिकली इसको लिखना चाहें तो हम लोग लिख सकते हैं कि हमारे ऐड के लेट से 10 इंप्रेशन हुए और 2 लोगों को इंप्रेशन हुए तो हमारी जो एवरेज फ्रीक्वेंसी है वो 5 हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर 2 जो है इट इज़ एक्चुअली रीच और यहाँ पर अगर आप देखो इट इज़ एक्चुअली इंप्रेशंस। तो ये हमारे फ्रीक्वेंसी का ना बेसिक सा मैथमेटिक के हिसाब से अगर आप समझने की कोशिश करें तो बहुत ही बेसिक सा हमें फॉर्मूला मिल जाता है। तो गाइज हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, हमें Brand Awareness की तरफ जाना चाहिए, हमें रीच की तरफ जाना चाहिए। अलग-अलग सिनेरियोज में अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप Brand Awareness के ऊपर जाओ या आप रीच के ऊपर जाओ, ये सिनेरियोज के ऊपर डिपेंड करता है और आपकी रिक्वायरमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको समझ में आया होगा। बाकी के जो हमारे मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स उनको हम लोग आगे आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे बहुत ही डिटेल में। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूं वीडियो आपको समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन की बेल को दबा दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन गुड बाय।